हेलो बच्चों, तो हम स्टार्ट कर रहे हैं नाइन्थ क्लास के साइंस का लेसन वन का पार्ट टू। तो इस लेसन में हमने एक पार्ट पहले कर चुके हम, तो अब हम पढ़ेंगे पॉइंट इसका एक टॉपिक पदार्थ की अवस्थाएँ। तो पदार्थ की कौन-कौन सी अवस्थाएँ होती हैं इसके बारे में। तो पदार्थ की तीन अवस्थाएँ होती हैं। वैसे तो अवस्थाएँ होती हैं पाँच, लेकिन इस क्लास में सिर्फ हम उसकी तीन अवस्थाएँ पढ़ेंगे और बाकी जो बची हुई दो अवस्थाएँ हम आगे की क्लास में पढ़ेंगे। तो अभी पदार्थ की कौन-कौन सी अवस्थाएँ होती हैं? ठोस, द्रव और गैस, ये तीनों अवस्थाएँ होती हैं पदार्थ की। ये अवस्थाएँ उनके कणों पर निर्भर करती हैं, मतलब कणों की क्या विशेषताएँ हैं ये उस पर निर्भर करती हैं। कणों में आकर्षण बल कितना है, कणों के बीच स्थान कितना है, तो इन चीज़ों पर ये सारी जो है अवस्थाएँ निर्भर करती हैं। तो बल लगाने, देखिए पहले सबसे पहले हम ठोस की बात कर लेते हैं। तो जो ठोस अवस्थाएँ होती है इसमें पदार्थ का निश्चित आकार होता है, निश्चित आकार होता है और निश्चित ही सीमाएँ ही होती हैं उसकी पदार्थ की। और जो, जो ठोस पदार्थ है वो संपीड़न, संपीड़ीय है, संपीड़नीय है और जो इसका जो आयतन होता है ठोस का वो भी निश्चित होता है। अग-, अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो इसका एग्जाम्पल मेज, ईंट, इस प्रकार से एग्जाम्पल। वैसे तो रबड़ भी इसका एग्जाम्पल होता है, लेकिन क्या होता है कि रबड़ को हम खींचते हैं ना तो वो टूट जाता है, यानी कि वह अवस्था चेंज नहीं करता, लेकिन जब भी उस पर फोर्सफुली अगर बल लगाया जाए तो वो टूट जाता है। वो रबड़ भी इसका एग्जाम्पल है। तो अब हम बात करते हैं द्रव की। द्रव, द्रव का आकार निश्चित नहीं होता। क्या होता है कि जिस बर्तन में भी हम इसको द्रव को डालते हैं यह उसी का आकार ले लेता है। और आगे हम बात करें द्रव के जो सीमाएँ हैं वो भी स्पष्ट नहीं होती, वो भी जिसमें भी हम डालते हैं उन्हीं पे निर्भर करती है, और उसको अगर खुला छोड़ दें तो वो बहने लग जाता है। और ये क्या होता है कि इसका जो ये कंप संपीड़नीय है, मतलब इसको दबाया जा सकता है थोड़ा बहुत। और इसका आयतन जो है वो निश्चित होता है, आयतन इसका निश्चित होता है। अगर हम एग्जाम्पल की बात करें कि ये कौन-कौन से होते हैं तो पानी, दूध, तेल, इस प्रकार से जो तरल पदार्थ हैं। अब बात करते हैं हम गैस की। तो गैस में इसका कोई भी निश्चित आकार नहीं होता, क्योंकि ये फैलती बहुत जल्दी है, तो मतलब बहाव इसका काफ़ी ज़्यादा होता है, तो सीमा जो इसकी है स्पष्ट नहीं होती।
और ये अधिक संपीड़नीय है, इसको दबाया जा सकता है बहुत, और इसका जो आयतन है वो भी निश्चित नहीं होता। और एग्जाम्पल लें हम तो ऑक्सीजन, मीथेन, इस प्रकार से। तो देखिए अभी इन पॉइंटों को, ठोस क्या है, बल लगाने पर टूट जाता है, जैसे एग्जाम्पल दिया था अभी रबड़ का। तो द्रव का कोई आकार नहीं होता, द्रव का अपना कोई आकार नहीं होता, जिस बर्तन में भी हम उसको डालते हैं वैसा ही आयतन उसका निश्चित होता है। द्रव में ठोस, द्रव और गैस तीनों का मिश्रण संभव है, इन तीनों को मिलाया जा सकता है बहुत आसानी से। ठोस की अपेक्षा द्रव में विसरण की दर अधिक होती है, यही कारण है कि द्रव अवस्था में पदार्थ के कण स्वतंत्र रूप से गति करते हैं और ठोस की अपेक्षा द्रव के कण रिक्त स्थान भी अधिक होता है। तो ये चीज़ मैंने बता दी है। और ठोसों का एवं द्रवों की तुलना में गैसों की संपीड्यता काफ़ी अधिक होती है, ये चीज़ भी मैंने बता दी है। अब क्या है, बस ये टॉपिक एक ही करेंगे हम, अब इससे रिलेटेड कितने क्वेश्चन आंसर हैं वो चीज़ हम करेंगे। तो देखिए पहला क्वेश्चन, किसी तत्व के प्रति इकाई आयतन के द्रव्यमान को घनत्व कहते हैं। घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन। बढ़ते हुए घनत्व के क्रम में निम्नलिखित को व्यवस्थित करें। वायु, चिमनी का धुआँ, शहद, जल, चौक, रुई और लोहा। और लोहा। तो क्या होता है कि घनत्व सबसे ज़्यादा होता है किसका, जो ठोस होता है, जो ठोस अवस्था में होता है उसका घनत्व सबसे ज़्यादा होता है, और जो गैस अवस्था में होता है उसका सबसे कम होता है। तो देखिए इनमें कौन-कौन से ज़्यादा हैं कि वायु, वायु सबसे पहले, क्योंकि इसके जो कण हैं उनमें आकर्षण बल कम होता है, तो उसके बाद चिमनी का धुआँ, उसके बाद रुई, इसके बाद जल, उसके बाद शहद और चौक और लोहा। तो ये क्वेश्चन नंबर वन, इसको आप कर लेंगे। अब सेकंड देखिए, पदार्थ की विभिन्न अवस्थाओं के गुणों में होने वाले अंतर को सारणीबद्ध कीजिए। तो जो अभी मैंने बताया है पदार्थ की अवस्थाएँ क्या-क्या होती हैं, तो उनके बेसिस पर ये अंतर बताने हैं हमें। तो देखिए एक बार इसका आंसर। पहला गुण है आकार। तो आकार जो है ठोस का निश्चित होता है और द्रव का निश्चित नहीं होता है, और गैस का भी निश्चित आकार नहीं होता है। और आयतन की बात करें तो ठोस का निश्चित होता है और द्रव का भी आयतन निश्चित होता है, और गैस की बात करें तो इसका आयतन निश्चित नहीं होता है। तो दृढ़ता की बात करें मतलब कठोरता, उसमें इसका मतलब है कि इसके जो कण जिसके भी, जिसमें भी आकर्षण बल अधिक होता है वो ज़्यादा दृढ़ होता है। तो अगर ठोस की बात करें तो ये दृढ़ होते हैं तथा बहते नहीं हैं, और जो द्रव की बात करें तो ये दृढ़ नहीं होते और तरल होते हैं, बह सकते हैं, तो इनमें बहाव होता है। और अगर गैस की बात करें तो इनमें बहाव बहुत ज़्यादा होता है। तो अगला चौथा क्वेश्चन, चौथा पॉइंट इसका, कणों के बीच आकर्षण बल।
तो कणों के बीच आकर्षण बल अधिक होता है किसमें? ठोस में। ठोस में ज़्यादा होता है। और द्रव की बात करें, इसमें होता है ठोस से कम। इसमें आकर्षण बल जो होता है वो ठोस से कम होता है। और गैस की बात करें तो ठोस और द्रव दोनों से कम होता है गैस में आकर्षण बल। कणों की कणों की स्थिति, तो इसमें क्या होता है कि जो कण पास पास किसके होते हैं? ठोस के होते हैं। और कणों के बीच दूरी जो मतलब ठोस से ज़्यादा होती है किसमें? द्रव में। और गैस की बात करें तो इनके बीच तो बहुत ज़्यादा दूरी होती है। तो संपीड्यता, कंप्रेसिबिलिटी, तो ये ठोस में क्या होता है? न के बराबर होती है, नगण्य होती है। और द्रव में होती है लेकिन ज़्यादा नहीं होती, और गैस में तो बहुत ज़्यादा होती है। तो विषण की बात करें यानी कि मिल कौन कौन से वो दूसरे पदार्थ किस में मिल सकते हैं, तो एक ठोस पदार्थ दूसरे ठोस पदार्थ को विसरित नहीं होता, मतलब बहुत मुश्किल है इनको मिलाना एक ठोस को दूसरे में। और द्रवों में ठोस तथा गैसों का विषरण होता है, होता है इसमें। और गैसों और अन्य गैसों के साथ विषरण तीव्रता के साथ हो जाता है, गैसों में तो हो जाता है। तो अब अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, पदार्थ के क्वेश्चन सेकंड का बी, निम्नलिखित पर टिप्पणी कीजिए। दृढ़ता, दृढ़ता के बारे में बताना है, संपीड्यता के बारे में बताना है, तरलता के बारे में बताना है, और बर्तन में गैस का भरना ये बताना है, आकार बताना है, और गतिज ऊर्जा क्या होती है ये बताना है, घनत्व के बारे में बताना है। तो देखो इनको, दृढ़ता, दृढ़ता क्या होती है कि जिन भी मतलब पदार्थ के कणों में आकर्षण बल अधिक होता है वो ज़्यादा दृढ़ होते हैं, और जिनमें कम होता है वो कम दृढ़ होते हैं। तो ठोस में सबसे ज़्यादा होता है, ठोस में सबसे ज़्यादा होता है, तो वह दृढ़ ज़्यादा होता है और द्रव और गैस में कम होता है। तो इसको आप लिख लोगे इसकी डेफिनेशन को देख के, या फिर आप बुक से लिख लेना। तो अगला देखिए संपीड्यता, पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होते हैं। तो पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होते हैं और बाह्य बल लगाकर क्या होता है, पदार्थ को दबाया जा सकता है। तो सबसे कम किसको दबा सकते हैं हम? ठोस को दबा सकते हैं सबसे कम। उसमें क्या होता है कि ठोस टूट सकता है लेकिन उसको संपीड़ित कम किया जाता है। तो सबसे अधिक संपीड्यता किसकी होती है? गैसों की, और ठोस से कम और गैस से ज़्यादा किसकी? तरल की, यानी कि द्रव की। ठीक है, तो इसको देखेंगे, पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होते हैं, बाह्य बल लगाकर कण समीप आ सकते हैं। पदार्थ के इस गुण को संपीड्यता कहते हैं। द्रव तथा गैस संपीड्यता हो, संपीडनीय होते हैं।
तो इनका आकार क्या होता है, इसलिए इनका आकार आयतन निश्चित होता है। किनका आयतन निश्चित होता है? ठोस का। इस गुण के कारण अत्यधिक आयतन की गैस को कम आयतन वाले सिलेंडर में संपीड़ित किया जा सकता है। ठीक है, तो आयतन जिसका ज़्यादा उसमें संपीड़ित करके उसको सिलेंडर में डाल लेते हैं। तो तरलता की बात करते हैं हम। तरलता पदार्थ के बहने की प्रवृत्ति को क्या कहते हैं? तरलता। तो सबसे ज़्यादा ये प्रवृत्ति किसमें होती है? होगी गैस, गैस में होगी और उसके बाद द्रव में होगी, और ठोस में तो बिल्कुल न के बराबर होती है। तो इसमें देख के ये डेफिनेशन हम लिख लेंगे। अगला देखिए, बर्तन में गैस का भरना। बर्तन में गैस का भरना, किसी बर्तन में गैस को आसानी से भरा जा सकता है क्योंकि इसके कण सभी दिशाओं में तीव्र गति से चलते हैं तथा बर्तन को पूर्णतः फैल जाते हैं, जिसके कणों को अत्यधिक गतिज ऊर्जा और नगण्य अंतर्वाणिक बल के कारण होता है। तो इसके, इसमें गतिज ऊर्जा अधिक होने के कारण ये होता है। तो अगला देखिए आकार। ठोस पदार्थों में अधिकतम अंतराणिक मतलब उसके जो कणों के बीच जो अंदर का बल है वो अधिक होता है, तो इसका आकार निश्चित होता है, इसलिए द्रव और गैस उस बर्तन का आकार ग्रहण कर लेते हैं जिसमें उसे रखा जाता है, तो उनका आकार निश्चित नहीं होता है। तो गतिज ऊर्जा के बारे में बात करेंगे। तो पदार्थ के कणों के बीच गतिज ऊर्जा होती है और जब तापमान बढ़ता है तो ये गतिज ऊर्जा क्या होती है, बढ़ जाती है। तो पदार्थ के कणों की कणों की गति के कारण उसमें ऊर्जा का आना गतिज ऊर्जा कहलाती है। और गैसों में सर्वाधिक गतिज ऊर्जा होती है क्योंकि ये तीव्र गति से सभी दिशाओं में चलते हैं तथा कण तेजी से कंपन भी करते हैं, और द्रव में गैसों से कम और ठोस में न्यूनतम गतिज ऊर्जा होती है। तो अगला देखिए घनत्व, डेंसिटी। किसी पदार्थ का घनत्व प्रति इकाई आयतन के द्रव्यमान के बराबर होता है। का घनत्व प्रति इकाई आयतन के द्रव्यमान के बराबर होता है। तो इसका ये फॉर्मूला है, ये देख लीजिए। घनत्व बराबर क्या होता है, द्रव्यमान बटे आयतन, डेंसिटी बराबर मास बटे वॉल्यूम। तो सबसे ज़्यादा घनत्व किसका, ठोस का, और सबसे कम घनत्व किसका, गैस का। तो इसको भी आपको लिख लेना है। अब अगला देखिए क्वेश्चन नंबर तीन, कारण बताएँ किन के कारण गैस पूरी तरह उस बर्तन को भर देती है, इसमें जब इसमें जिसमें इसे रखते हैं। तो इससे रिलेटेड हमने क्वेश्चन पिछले में भी किया है। तो अगला देखिए, गैस बर्तन की दीवारों पर दबाव डालती है। तो इनके आंसर देखिए। पहले का, गैसों के कणों गतिज ऊर्जा अत्यधिक होती है तो आकर्षण बल बिल्कुल न के बराबर होता है, तो यह सभी दिशाओं में बहुत तेज़ी से फैलती है तथा बर्तन में रख रखे जिस बर्तन में भी रखते हैं उसको पूरी तरह बहुत जल्दी भर देती है। तो सेकंड देखिए, गैस बर्तन की दीवारों पर दबाव डालती है।
तो गैस कहाँ दबाव डालती है? बर्तन की दीवारों पे। तो गैसीय अवस्था में कणों की गति क्या होती है? अनियमित और तीव्र होती है। तो इस कारण से कण आपस में ए आपस में भी टकराते हैं और बर्तन की दीवारों पे भी टकराते हैं। तो बर्तन की दीवारों पर गैस कणों द्वारा प्रति इकाई क्षेत्र पर लगे बल के कारण गैसों का दबाव बनता है। तो इस कारण से वो पूरे बर्तन में फैल जाती है। तो देखिए अगला अगला क्या है? लकड़ी की मेज ठोस कहलाती है। तो ठोस क्यों कहलाती है? जो उसके कण जो है वो उनके बीच आकर्षण बल अधिक होता है, तो वह दृढ़ कहलाती इसलिए। तो देखिए लकड़ी की मेज ठोस कहलाती है क्योंकि यह एक दृढ़ वस्तु है जिसका आकार एवं आयतन क्या होता है? ठोस वस्तु का आकार और आयतन निश्चित होते हैं, जिसकी सीमाएँ भी स्पष्ट होती हैं और इसके कण जो है संपीड़ित नहीं होते तथा बहते भी नहीं है। ये गुण दर्शाता है कि लकड़ी क्या है? ठोस है। जो ठोस के जितने भी गुण हैं वो इसमें लकड़ी की मेज में होते हैं। तो इसलिए हम कह सकते हैं जो लकड़ी की मेज है वो ठोस है। तो अगला क्वेश्चन देखिए। अच्छा, इस क्वेश्चन में क्या पूछ रखा है? हवा में हम आसानी से अपने हाथ चला सकते हैं, लेकिन तो क्या होता है कि जब हवा में, हवा जो है वो गैसीय अवस्था में है तो इसके कण दूर दूर होते हैं, इसके कणों के बीच क्या होता है? रिक्त स्थान होता है। लेकिन एक ठोस लकड़ी के टुकड़े में हाथ चलाने के लिए हमें कराटे में दक्ष होना पड़ेगा। तो ठोस लकड़ी क्या होती है? ठोस होती है, जो इसके कण क्या होते हैं? आसपास होते हैं, इसके कणों के बीच रिक्त स्थान बहुत ही कम होता है। तो जिसके कारण से हम इसको, तो देखिए इसको हवा में हम आसानी से अपना हाथ चला सकते हैं क्योंकि हवा के कणों के बीच रिक्त स्थान अर्थात कण जो बहुत दूर दूर होते हैं तो इस कण तथा कणों के बीच आकर्षण बल क्या होता है? बहुत कम होता है, न के बराबर होता है, इसलिए बहुत कम बाह्य बल से इसे हटा सकते हैं। जबकि ठोस लकड़ी के टुकड़ों के कण बिल्कुल पास पास क्या होते हैं? बंधे होते हैं, उन मतलब उनके बीच आकर्षण बल ज़्यादा होता है। तो मजबूती से आकर्षण बल के कारण दृढ़ संरचना बनाते हैं, जिसे तोड़ने के लिए अत्यधिक मात्रा में बल की आवश्यकता होगी, जैसे कि हम कराटे में दक्ष लोग करते हैं, तो हमें इसके लिए कराटे में दक्ष होना पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन हमारे तीन हो चुके हैं। अब हमारा फोर्थ क्वेश्चन देखिए, और ये हमारा लास्ट का क्वेश्चन आज की वीडियो का। तो सामान्यतः ठोस पदार्थों की अपेक्षा द्रवों का घनत्व कम होता है, लेकिन आपने बर्फ़ के टुकड़े को जल में तैरते हुए देखा होगा, पता लगाइए ऐसा क्यों होता है। तो क्यों होता है ऐसा? क्योंकि जो बर्फ़ का घनत्व है वो जल से कम होता है, इसकी वजह से होता है ये। तो देखिए इस क्वेश्चन को, बर्फ़ पानी में जमने से बनती है, तो जिसकी संरचना अत्यधिक रिक्त स्थान होते हैं, किसमें? बर्फ़ में रिक्त स्थान होते हैं और पानी में नहीं होते। पानी में क्यों नहीं होते? तो उसके कण जो है आपस में गति करते रहते हैं। तो ये पिंजरे की इस तरह की संरचना बना लेती, क्या बर्फ़? बर्फ़ जो है पिंजरे की संरचना बना लेती है, जिसके कारण उसका आयतन उतनी ही मात्रा से अधिक हो जाता है। तो जल उतनी ही मात्रा के में हो तो उससे आयतन उसका अधिक हो जाता है तथा आयतन के बढ़ने से घनत्व जल से भी कम हो जाता है। घनत्व क्या होता है? जल से भी कम हो जाता है। तो अतः बर्फ़ के टुकड़े में जल तैरने लगते हैं। तो बर्फ़ के टुकड़े में इसलिए जल तैरने लग जाते हैं। तो आज के ये जितने भी क्वेश्चन थे आप इनको कर लेना, नोटबुक में भी कर लेना आप इनको, और आप इसको पढ़ लेना।